हेलो बच्चों, welcome back to the channel. My name is Moushumi Das और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं lines and angles chapter के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट questions. बच्चों, प्रीवियस वीडियोस में हमने lines and angles chapter के ncert के सारे questions कर लिए थे। आई होप आपने वीडियोस देख लिए और अब ncert का तो एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आपको नहीं बनता, राइट? आज के इस वीडियो में हम कुछ और इंपॉर्टेंट questions करने वाले हैं बच्चों। इनमें से कुछ questions rd sharma से लिए गए हैं और कुछ ncert exemplar से लिए गए हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि lines and angles जो चैप्टर है वो आपकी ज्योमेट्री का बेस बिल्ड करता है, जिसके सारे कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से क्लियर होना बहुत जरूरी है, जिससे कि कोई भी आउट ऑफ द बॉक्स यदि आपको क्वेश्चंस पूछ लिया जाए आपको वो भी बन जाए, है ना। तो उसी तरह के questions यहाँ पे मैंने आज लिए हैं। तो चलो स्टार्ट करेंगे विदाउट वेस्टिंग टाइम। और साथ ही मैं ये भी चाहूंगी कि आप पेन और कॉपी साथ में लेके बैठो। जैसे ही आपने क्वेश्चन देखा, pause it, try to do it by your own. In case यदि नहीं बनता है तो आप सॉल्यूशन देखेंगे और फिर करना, ठीक। तो चलो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर वन में दिया है ray OE bisects angle AOB and OF is the ray opposite to OE. Then show that angle FOB is equal to angle FOA. अब यहाँ देखो हमें बोला है OE जो है वो एंगल AOB को बाइसेक्ट कर रहा है। बाइसेक्ट करना मतलब एंगल को इक्वली डिवाइड कर देना, है ना। तो ये रहा हमारा एंगल AOB और OE इसको बाइसेक्ट कर रहा है। It means what? It means this angle AOE is equal to this angle EOB, ठीक। फिर क्या बोल रहा है, OF is the ray opposite to OE। देखो ये OF opposite to OE है, बिल्कुल। Then show that angle FOB, हमें क्या फाइंड करना है, angle FOB is equal to FOA। हमें फाइंड आउट करना है कि यहाँ let's change the colour first. हमें फाइंड करना है कि ये जो एंगल है ये एंगल इस एंगल के बराबर है। अब देखो दिया है कि ये एंगल इस एंगल के बराबर है, हमें दिया हुआ है और हमें फाइंड करना है ये एंगल इस एंगल के बराबर है। अब फटाफट से ट्राई करके देखो कैसे करेंगे इसको। अच्छा एक हिंट, लीनियर पेयर की हेल्प से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जल्दी से एक बार ट्राई करके देखो। पॉज हो गया, ट्राई हो गया, चलो देखो जिनका आ गया वेल डन, जिन्हें नहीं बना वो देखो ध्यान से। हमें एंगल यहाँ, this is a line segment, FOE जो है वो एक लाइन सेगमेंट है और लाइन सेगमेंट के ऊपर जो रहता है वो straight angle 180 degree. It means ये वाला जो एंगल है ये भी 180 डिग्री और ये नीचे जो एंगल है इसका सम भी 180 डिग्री है ना। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, हम लिख सकते हैं angle FOA plus angle.
A O E is equal to 180 degree. और रीजन वही लीनियर पेयर, लीनियर पेयर के एंगल्स है, है ना, स्ट्रेट एंगल भी आप लिख सकते हो। अगेन इसे हम इक्वेशन नंबर 1 दे देते हैं। अब नीचे तरफ का एंगल देखो, दिस लाइन सेगमेंट OB, OB इन OB जो है ये भी स्ट्रेट लाइन के ऊपर है, तो angle EOB plus angle BOF will be equal to 180 degree. ये स्ट्रेट लाइन है, इसके ऊपर ये एंगल का सम क्या होगा, 180 डिग्री होगा, है ना। तो यहाँ पे भी लीनियर पेयर लग रहा है, तो हम लिख सकते हैं angle FOB plus angle BOE is equal to 180 degree and reason will be same, linear pair, linear pair. ठीक, ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर 2। अब इक्वेशन नंबर 1 और 2 के दोनों राइट हैंड साइड इक्वल है, और जब भी राइट हैंड साइड इक्वल होता है लेफ्ट भी क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं, है ना। इसी चीज को आप ऐसे भी लिख सकते हो, angle FOA plus angle AOE is equal to angle FOB plus angle BOE is equal to 180 degree. इसे आप लिख भी सकते हो, नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा, फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 भी हम डायरेक्ट लिख सकते हैं। ओके, अब ध्यान से देखो, यहाँ पे हमें गिवन में दिया हुआ है कि ये जो एंगल AOE और BOE ये इक्वल एंगल, अभी मैंने बताया था ये एंगल इसके इक्वल है, Y BE is the bisector, है ना, इज द बाइसेक्टर। और जो बाइसेक्टर रहता है वो एंगल को क्या करता है, इक्वली डिवाइड कर देता है। तो हमें गिवन में दिया है angle AOE is equal to angle BOE, इसी चीज का हमको यूज करना है। तो यहाँ हम BOE को रिप्लेस कर देते हैं AOB से, सॉरी AOE से, तो हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ हमारा angle FOA as it is plus angle AOE as it is. हमने FOB को सेम एज इट इज रहने दिया और जो हमें गिवन में दिया है उसका यूज हमेशा मैंने बोला है करते हैं, BO की, BOE की जगह हम लिख देते हैं एंगल AOE। अब देखो यहाँ से एंगल AOE और AOE हो गए कैंसिल, तो बचा क्या हमारा जो हमें चाहिए, angle FOA is equal to angle FOB। यही तो हमें प्रूफ करना था, है ना। देखो FOB is equal to FOA। I hope आपने, आपको अब तो बन जाएगा, ये जिनको बन गया उनके लिए तो वेल डन था, और जिनको नहीं बना अब बन जाएगा डेफिनेटली, है ना। चलो let's move to the next question. Next question देखते हैं क्या है हमारा। देखो बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। देखो ध्यान से क्या दिया है हमें इस फिगर में। AOC कहाँ है एंगल AOC? AOC ये एंगल A है, एंड BOC ये एंगल B जो है BOC है, ठीक। फॉर्म अ लीनियर पेयर, ये लीनियर पेयर बना रहे हैं, it means what, A plus B is equal to 180 degree. Linear pair का मतलब ही क्या होता है ना, A plus B is equal to 180 degree. फिर क्या, if A minus two B is equal to 30 degree, find A and B.
चलो 5 सेकेंड्स, 1 2 3 4 5, पॉज करके कर रहे हो तो कर ही लिया होगा, है ना। चलो देखो कैसे करना है, बहुत इजी सा क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया है। देखो यहाँ पे हमें बोला है लीनियर पेयर है, है ना। Let's change the colour first. यहाँ लीनियर पेयर है तो ए ओ बी जो है वो लाइन सेगमेंट है। It means what? It means angle A plus angle B is equal to 180 degree. Reason हमको दिया ही हुआ है, लीनियर पेयर का एंगल है भैया, स्ट्रेट एंगल हमेशा 180 डिग्री होता है उनका सम। तो ये हो गया हमारा लीनियर पेयर से, इसे ले लेते हैं इक्वेशन नंबर 1। हम एंगल ना भी लिखे तो भी चलेगा, यहाँ एंगल आपने नहीं भी लिखा तो भी चलेगा। A plus B is equal to 180 degree, understood है कि ये एंगल ए है और ये एंगल बी है, ठीक। आगे हमें जो गिवन में इक्वेशन दी है वो देखो क्या दी है, A minus two B is equal to 30 degree दिया हुआ है, ठीक। अब ध्यान से देखो, ए वाले में से, सॉरी फर्स्ट वाले इक्वेशन में से यदि हमने ए की वैल्यू निकाल ली, फर्स्ट इक्वेशन हमारी क्या थी, A plus B is equal to 180 degree, है ना। यहाँ से हम ए की वैल्यू निकाल लेते हैं और इसे इक्वेशन नंबर 2 में पुट कर देते हैं, तो हमें मिल जाएगी बी की वैल्यू। देखो कैसे, A is equal to 180 minus B हो जाएगा, बी को हमने ट्रांसपोज किया तो साइन चेंज, ठीक। अब इस ए की वैल्यू हम पुट कर देते हैं यहाँ पे, ठीक। तो देखो क्या हो जाएगा, चेंज करेंगे तो यहाँ ए की जगह हमने ये वाली वैल्यू पुट करनी है, तो ए की जगह हम क्या पुट करेंगे, 180 माइनस बी, ठीक। और यहाँ पे minus two B as it is is equal to 30 degree as it is, rest will be same, बाकी सब एज इट इज। ए की जगह बस हमने 180 माइनस बी को रिप्लेस कर दिया। Okay, let's erase all this. अब बस क्या करना है, सॉल्व करना है, बी की वैल्यू मिलेगी, बी की वैल्यू मिल गई तो ए की वैल्यू भी मिल जाएगी। तो यहाँ देखो 180 माइनस और माइनस प्लस हो गया तो माइनस थ्री बी हो जाएगा, minus three B is equal to 30 degree. यहाँ से 180 को ट्रांसपोज करेंगे तो minus three B is equal to 30 minus 180, right. तो minus three B is equal to हो जाना है हमारा 150, माइनस में 150, 180 बड़ा बिगर डिजिट है ना, तो माइनस में 150। और वैसे भी कोई भी एंगल कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, नेगेटिव यदि आ रहा है तो इट मीन्स कुछ तो गलत कर दिया है ना। तो यहाँ से देखो three B is equal to 150 मिला हमें, तो B is equal to 150 upon 3, यहाँ से कैंसिल कर देते हैं तो बी की वैल्यू हमें क्या मिल गई, 50 डिग्री। बी की वैल्यू मिल गई है, ए की वैल्यू हमें ऑलरेडी मिल जाएगी, क्यों, क्योंकि 180 माइनस बी ये वाली इक्वेशन जो हमें मिली इसमें पुट कर देंगे, ठीक। तो यहाँ से 180 माइनस 50 करेंगे तो this will be equal to 130 degree. A की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, 130 degree. I hope easy busy सा क्वेश्चन था, समझ में आ गया होगा। लेकिन देखो छोटा सा ट्विस्ट था, है ना, छोटा सा ट्विस्ट था, इक्वेशन को सॉल्व करके हमें फाइंड आउट करना था ए और बी की वैल्यू। तो इस तरह का देखो अलग अलग क्वेश्चन करोगे तो होता है कि नहीं कॉन्सेप्ट बिल्ड, मजेदार क्वेश्चन है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसी तरह के क्वेश्चन हैं आगे भी। यहाँ देखो ये तो इजीएस्ट क्वेश्चन है, this is again depend, uh, uh, based on linear pair.
ट्राई करो आप, 1 2 3 4 5, डन। चलो करके देखते हैं कैसे करना है। यहाँ पे हमें क्वेश्चन में दिया है, देखो दिख ही रहा है ए ओ बी जो है वो एक लाइन सेगमेंट है, तो इसके ऊपर के जितने भी एंगल हैं उनका सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा, राइट। लीनियर पेयर बना रहे हैं, तो चलो लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे, एंगल ए ओ डी। अच्छा, एंगल लिखने का तरीका मैंने बार बार बताया है, एक कॉर्नर से स्टार्ट करना। ए ओ डी लिख चुके हैं, अब डी से स्टार्ट करते हैं, डी ओ सी लिख लेते हैं, फिर सी से स्टार्ट करेंगे, जिस लेटर पे छोड़े वहीं से स्टार्ट करो, सी ओ बी, ठीक। इस तरह से हमें एक भी एंगल नहीं छूटते हैं। तो यहाँ ए ओ डी लिखा, प्लस डी पे छोड़ा है तो डी ओ सी हो गया, प्लस सी पे छोड़ा है तो एंगल सी ओ और लास्ट है बी। इन सब का सम क्या होगा, 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि स्ट्रेट स्ट्रेट एंगल है या लीनियर पेयर भी आप लिख सकते हो, ठीक, लीनियर पेयर या स्ट्रेट एंगल भी लिख सकते हैं हम, ओके। तो यहाँ पे जिन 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 की जो जो वैल्यू है वो पुट करेंगे, एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। इजी बिजी सा क्वेश्चन था ना, सबको बन गया होगा। यहाँ x प्लस टेन आएगा, प्लस x आएगा, प्लस x प्लस ट्वेंटी आ जाएगा, is equal to 180 degree. X plus x plus x हो गया three x plus ten plus twenty हो गया हमारा thirty is equal to 180। अब कुछ नहीं, सॉल्व कर देते हैं। Three x is equal to 180 minus thirty, thirty को ट्रांसपोज किया तो फिर three x is equal to one fifty, x is equal to हमें क्या मिल जाना है, 50 डिग्री, ठीक। तो this will be a final answer. ये तो इजी बिजी सा क्वेश्चन था, सबको बन गया होगा, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस आएंगे। अगेन ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये बहुत बार यूज होता है, है इजी क्वेश्चन लेकिन बहुत जगह यूज होता है, क्लास टेंथ में भी इसका यूज है आपको। चलो देखते हैं। In figure if a ray OC stands on line AB such that angle AOC is equal to angle COB, then show that angle AOC is equal to 90 degree. यहाँ हमें बोल रहा है कि ये एक फिगर है, इसमें एंगल AOC जो है वो COB के इक्वल है, तो आप प्रूव करो कि AOC is equal to 90 degree है। फटाफट से ट्राई करो, 1 2 3 4। चलो देखते हैं कैसे करना है इसको। जिनको बन गया वेल डन, ओके। जिनको बनता जाता है तो कमेंट सेक्शन में बताना कि यस मैम मेरे को बन गया था, ओके। चलो दे-, देखो अगेन लीनियर पेयर के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन। यहाँ पे एंगल ए, ए ओ बी एक लाइन सेगमेंट है, स्ट्रेट लाइन है, है ना। तो angle A O C plus angle C O B will be equal to what, 180 degree. Reason क्या है, लीनियर पेयर।
ठीक, अब ये 180 डिग्री है, हमें गिवन में दिया है कि दोनों तो इक्वल है। अब देखो हमें AOC की जरूरत है तो हम COB को कर देंगे रिप्लेस किससे, क्योंकि हमारा AOC COB के इक्वल है, तो COB की जगह हम क्या लिख देंगे, AOC लिख देंगे। बस इतनी ही कहानी थी, इसके बाद तो बनी जाना है। Angle AOC plus angle AOC is equal to 180 degree. यहाँ रीजन लिखना बिल्कुल मत भूलना, angle AOC is equal to angle COB है। ठीक, तो दोनों इक्वल हो गए। बस x प्लस x क्या होता है, 2x होता है। वैसे ही angle AOC plus angle AOC क्या होगा, 2 angle AOC is equal to 180 degree. तो यहाँ से एंगल AOC की वैल्यू हमें क्या मिल गई, 180 अपॉन में 2, 2 मल्टीप्लाई में था तो डिवाइड, तो ये आ गया हमारा 90 डिग्री। यही तो हमें प्रूव करना था। AOC की वैल्यू क्या है, 90 डिग्री। तो इस तरह का क्वेश्चन आगे नेक्स्ट ईयर बहुत सारे, बहुत बार यूज है इसका। ठीक है, चल समझ में आ गया। नेक्स्ट की तरफ मूव करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हमें दिया है triangle A B C is right angled at A, L is a point on BC such that AL perpendicular to BC. Prove that angle BAL is equal to angle ACB. Question में हमें दो चीजें बच्चों गिवन में दी हुई है, है ना। क्या क्या, एंगल ए बी सी जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल है at A. It means what, it means ये जो एंगल ए है ये हमारा हो गया 90 डिग्री का। ठीक, फिर हमें बोला है L is a point on B C such that AL perpendicular to BC. अब ये जो लाइन सेगमेंट AL है ये BC के परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर मींस अगेन ये वाला जो एंगल हो जाएगा ये 90 डिग्री का हो जाएगा, L, L is equal to 90 degree हो जाएगा, है ना। फिर हमें बोल रहा है prove that angle BAL, ढूंढते हैं BAL कहाँ है, देखो let's erase it first. Angle BAL कैसे पता करेंगे कि किस एंगल के बारे में बात हो रही है, बीच वाला लेटर देखते हैं हम, है ना, बीच में एल ए लेटर है तो ए एंगल के बारे में बात हो रही है। और एक आर्म हमारा फर्स्ट टू लेटर डिसाइड करता है बी ए, और दूसरा आर्म हमारा नेक्स्ट टू लेटर डिसाइड करता है ए एल। तो बी ए और ए एल के बीच में जो एंगल है वो कौन सा एंगल है, ये वाला एंगल है, है ना। तो ये एंगल हमें प्रूफ करना है इक्वल है किस एंगल के, देखो ए सी बी बीच में कौन सा लेटर है, सी लेटर है, तो सी एंगल के इक्वल है, हमें ये प्रूफ करना है। अब कैसे प्रूफ करेंगे बच्चों, छोटा सा हिंट आप ट्राई करोगे, राइट। ट्राई करने के लिए थोड़ा सा छोटा सा हिंट, एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज करना है यहाँ पे। चलो give it a try, 1 2 3 4 5। I hope आपने पॉज करके ट्राई कर लिया। अब देखो जो चीज बच्चों हमें इन सारे क्वेश्चंस में गिवन में दी हुई होती है उनका बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज होता है, तभी तो दिया हुआ है ना गिवन में, है ना। तो एक चीज हमें क्या दी हुई है गिवन में, angle B A C is equal to, थोड़ा अच्छे से लिख दूं मैं, angle B A C is equal to 90 degree दिया हुआ है, राइट एंगल एट ए है क्योंकि, है ना। Let's erase all this.
और दूसरी चीज गिवन में क्या दी हुई है हमें, हमें दिया है A L is perpendicular to B C. It means what? Angle L is equal to, angle और एल एक जैसे दिखने लगते हैं, angle L is equal to 90 degree. ठीक, ये दो चीजें हमें गिवन में दी हुई है। प्रूफ कैसे स्टार्ट करेंगे? मैंने बोल तो दिया एंगल सम प्रॉपर्टी, लेकिन दो ट्रायंगल्स हम लेंगे कौन से, किसमें एंगल सम प्रॉपर्टी लगाएँगे, ये भी एक ट्रिक। कैसे? देखो जो हमें प्रूफ करना रहता है ना बच्चों, ये एंगल हमें इस एंगल की इक्वल प्रूफ करना है, तो ये एंगल्स ही हमें बता देते हैं कि कौन सा ट्रायंगल लेना है। हमें सबसे पहला वाला ट्रायंगल बी ए एल वाला लेना है। कौन सा ट्रायंगल है? देखो बी ए एल, ये वाले ट्रायंगल के बारे में बात हो रही है। इस वाले ट्रायंगल में हम पहले, अ, एंगल सम प्रॉपर्टी यूज करते हैं। और दूसरा हमें ए सी बी, ए सी बी, ये बड़े वाले ट्रायंगल के बारे में बात हो रही है, तो इसमें भी एंगल सम प्रॉपर्टी लगाते हैं। ओके, चलो लिखते हैं, पहले दोनों के एंगल सम प्रॉपर्टी लिख लेते हैं, अ, इक्वेशंस लिख लेते हैं, फिर मैं आगे बताती हूँ कि क्या करना है। तो इन ट्रायंगल बी ए एल, ये वाला ट्रायंगल ले लिया, तीनों एंगल्स लिख लेते हैं, angle B plus angle A को पूरा पूरा लिखते हैं, क्योंकि देखो एंगल ए जो है वो शेयर्ड एंगल है, इन दोनों में एंगल ए आ जाता है, है ना, और बड़ा वाला एंगल ए भी है, इसीलिए एंगल ए को पूरा पूरा लिखते हैं, बी ए एल पूरा लिखते हैं, है ना, angle B A L plus last वाला एंगल हमारा एल वाला बचा हुआ है, angle L is equal to 180 degree. क्या लगाया हमने? Angle sum property of a triangle. ठीक, ये लगाया, इसको इक्वेशन नंबर 1 दे देते हैं। दूसरा ट्राइंगल हमने कौन सा लेना है? ए सी बी वाला, है ना, triangle A C B is equal, sorry, इस ट्राइंगल को लेना है। अच्छा, जो ट्राइंगल लेना है उसको ऊपर लिखना, स्पेसिफाई करना जरूरी होता है। ओके, लिखना ही चाहिए हमें। अब इसमें भी एंगल सम प्रॉपर्टी लगाना है, तो हम लिख देते हैं angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree. यहाँ पे भी एंगल ए को हम पूरा पूरा स्पेसिफाई कर देते हैं, है ना, बी ए सी लिख देते हैं। ठीक, अच्छे से लिख देती हूँ मैं, नहीं तो हौच पौच हो जा रहा है। एंगल बी ए सी, ठीक, अब इसे इक्वेशन नंबर 2 दे देते हैं। Reason same, angle sum property लगाया है यहाँ पे हमने। अच्छा, ये वाले क्वेश्चंस जो करते हैं ना, इसमें रीजन लिखना मस्ट होता है, है ना, ये रीजन जरूर लिखना आप, नहीं तो उसमें मार्क्स कट हो जाते हैं। अब देखो दोनों इक्वेशन में हमारा राइट साइड इक्वल हो गया, इट मींस व्हाट, लेफ्ट के इक्वेशन भी इक्वल हो जाएँगे। यहाँ हमारा 180 डिग्री इक्वल हो गया, इट मींस ये दोनों इक्वेशन भी हमारे इक्वल हो जाने हैं। ठीक, तो फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2 हम क्या लिख सकते हैं, angle B plus angle B A L, ये एल है, हाँ सी नहीं है, ये मेरा एल दिख रहा है ना, ये एल है, प्लस एंगल एल is equal to, ये पूरा इक्वेशन लिखेंगे, angle B A C plus angle B plus angle C. अच्छा बी और सी इसीलिए अकेला अकेले लिखा है क्योंकि देखो ना शेयर्ड नहीं है ना, बी और सी अकेले ही लिख सकते हैं। अब यहाँ से देखो एंगल बी और बी में मुझे दोनों तरफ दिख रहे हैं, दोनों तरफ दिख रहे हैं मतलब दोनों हो जाने हैं कैंसिल। एंगल बी और बी इक्वल है, दोनों हो जाने हैं कैंसिल। अच्छा सी एंगल को हम कैंसिल इसलिए नहीं कर सकते कि यहाँ तो सिर्फ सी है, यहाँ तो एल एंगल है ना, एल और सी कैंसिल नहीं कर देना, ठीक। अच्छा यहाँ पे आगे क्या करेंगे, हमें दो चीज जो गिवन में दी हुई है 90 डिग्री, उनका यूज करना है। तो चलो पुट कर देते हैं उनकी वैल्यूज। 90 डिग्री, देखो हमें क्या क्या 90 डिग्री दिया हुआ है, बी ए सी 90 डिग्री दिया हुआ है, तो ये रहा मेरा बी ए सी, ठीक, इसकी जगह 90 डिग्री पुट कर देंगे। और दूसरा हमें एल एंगल 90 डिग्री दिया है, तो ये रहा एल एंगल, तो यहाँ पे भी 90 डिग्री पुट, पुट कर देंगे। बाकी सारी चीजें एज इट इज लिख देते हैं। यहाँ हमारा एंगल बी ए एल है, लिख दिया, इज इक्वल टू की जगह इज इक्वल टू लिख दिया। यहाँ हमारा बी ए सी की जगह अच्छे से 90 डिग्री लिख देते हैं, प्लस एंगल सी बचा हुआ है तो एंगल सी लिख देते हैं। ओके, अब देखो अगेन 90 और 90 मेरे को इक्वल्स टू के अपोजिट साइड में दिख रहे हैं और दोनों सेम है तो कैंसिल आउट हो जाने हैं। तो बचा क्या, जो बचा वही तो हमें प्रूफ करना था। देखो angle B A L is equal to angle C, angle C can be written as A B C लिखो चाहे बी ए सी लिखो, ए गलत बोल दिया ना मैंने, एंगल सी को ए सी बी भी लिख सकते हैं, बी सी ए भी लिख सकते हैं। ओके, तो क्वेश्चन में हमें क्योंकि ए सी बी बोला है तो हम एंगल सी की जगह क्या लिख देंगे, ए सी बी लिख देंगे। तो बस प्रूव हो गया angle B A L is equal to angle A C B. तो इस तरह से आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। क्या क्या चीजें गिवन और टू प्रूफ का यूज दिमाग में रखना है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करें। अब आई होप यदि इस तरह का क्वेश्चन आया तो you will be surely able to do it, right. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसी तरह का इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आगे भी। क्वेश्चन नंबर 6 में देखो क्या बोला है, in the figure DE parallel to Q R and AP and BP are bisectors of angle E A B and R B A respectively, find angle A P B. यहाँ पे बच्चों दो चीजें हमें गिवन में दी हुई हैं, क्या, एक तो हमें पैरेलल लाइन दे दिया है, डीई पैरेलल है क्यू आर के, ठीक, और हमें दूसरी चीज क्या दी है, एपी और बीपी जो है वो बाइसेक्टर्स है, एंगल बाइसेक्टर्स है। एपी जो है, एपी जो है वो ई ए बी को बाइसेक्ट कर रहा है। अच्छा, बाइसेक्ट करना मीन्स एंगल को इक्वली डिवाइड कर देना। तो यहाँ एपी यदि ई ए बी को बाइसेक्ट कर रहा है, इट मीन्स ये जो एंगल है बच्चों ये इक्वल है इस एंगल के। Angle E A P is equal to angle P A B. तो यहाँ लिख लेते हैं angle E A P is equal to angle B A P, अच्छा इसी को हम half of angle E A B भी लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं बोलो? ये दोनों इक्वल एंगल है, तो दो एंगल इक्वल होते हैं तो ऑब्वियसली किसी एक एंगल, कोई एक एंगल जो होगा वो बड़े वाले एंगल का हाफ हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे इक्वल टू हाफ लिख देंगे। ओके, इसका हमको यूज करना है, इसलिए हमें ये लाइन लिखना मस्ट है। नेक्स्ट हमें देखो दूसरा, दूसरा वाला भी हम लिख लेते हैं। ये जो बीपी है ये हमारा बाइसेक्टर है आर बी ए का, तो सेम ऊपर जैसे हमने लिखा this angle R B P is equal to angle A B P, A B P is equal to half of angle R B A, ठीक। तो यहाँ पे लिख लेते हैं angle R B A is equal to angle A B P is equal to half of angle R B A. इतना तो हो गया हमारा जो एक गिवन दिया हुआ है बाइसेक्टर वाला, उसका यूज कर लिया। अब दूसरा जो गिवन दिया है देखो डी ई पैरेलल है क्यू आर से और ट्रांसवर्सल हमको दिख रहा है, है ना। तो इट मीन्स जो पैरेलल लाइन एंड ट्रांसवर्सल से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट है उनमें से कोई एक यूज होना है। जिसको बन रहा है वो फटाक से ट्राई कर लो, और जिनको नहीं बन रहा डोंट वरी, अभी अपन करेंगे उसके बाद बन जाएगा। यहाँ पे हमें क्या दिया है, डी ई पैरेलल है क्यू आर से, ठीक। देयरफॉर देखो दो लाइन पैरेलल और ये हमारा ट्रांसवर्सल, ये दोनों एंगल कौन से एंगल कहलाते हैं ट्रांसवर्सल के, एक ही तरफ के को साथ के इंटीरियर वाले एंगल, इनको देखो मैंने बोल भी दिया को इंटीरियर Angles है ना, को मीन साथी वाले अंदर के Angles, तो इन दोनों का सम क्या होता है 180 डिग्री। देखो एक ऑब्ट्यूज और एक एक्यूट, पैरेलल लाइंस में जब भी हम एक्यूट और ऑब्ट्यूज एंगल को ऐड करते हैं तो हमें 180 डिग्री मिलता है, याद रखना। ओके, तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, इन दोनों एंगल का सम क्या होगा 180 डिग्री, इसका यूज करना है। तो हम लिख लेते हैं एंगल, यहाँ देखो, यहाँ पे देख लो एक बार आप, E A B plus angle R B A is equal to 180 degree, को इंटीरियर एंगल, ठीक। लिख लेते हैं यहाँ पे angle E A B plus angle R B A is equal to 180 degree, और रीजन हमको लिखना मस्ट है वरना मार्क्स कट हो जाते हैं, को इंटीरियर Angles, ठीक। मैं शॉर्टकट में लिख रही हूँ, आप पूरा पूरा लिखना। अब इसको क्या कर देते हैं, देखो हमारे पास हाफ ऑफ ई ए बी है, हाफ ऑफ आर बी ए है, हमें कहाँ तक पहुंचना है पहले ये भी देख लो। हमें निकालना है इस एंगल के का, की वैल्यू, ठीक, इस एंगल की वैल्यू निकालनी है। अब ध्यान से देखो ये वाला जो एक बन रहा है ये ट्रायंगल दिख रहा है ना, यदि हमें ये एंगल और ये एंगल पता चल जाए तो हम एंगल सम प्रॉपर्टी की हेल्प से इस एंगल को निकाल सकते हैं, राइट। एंगल सम प्रॉपर्टी क्या कहती है, तीनों एंगल का सम जो है 180 डिग्री होगा, उसकी हेल्प से ही हमको इस क्वेश्चन को करना है। तो अभी हम ये वाला एंगल निकाल रहे हैं और ये वाला एंगल निकाल रहे हैं, ये दोनों मिल जाएगा तो पी ऑटोमेटिकली हमको मिल जाएगा, है ना। तो यहाँ से हम पूरी इक्वेशन को क्या करेंगे, हाफ से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ से यदि हाफ डिवाइड कर देंगे तो क्या होगा, बाय डिवाइडिंग।
Above equation, above equation by 2। ठीक, तो देखो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा angle E A B upon 2 plus angle R B A upon 2 is equal to 180 upon 2। देखो ऊपर ध्यान से, हमने ऑलरेडी लिखा है half of E A B is equal to E A P भी होता है और बी ए पी भी होता है। हमें किसकी जरूरत है, हमें ई ए पी की जरूरत है क्या? ये तो बाहर हो जाएगा ट्राइंगल से, तो इसकी तो हमको जरूरत ही नहीं है। तो हम कौन सा वाला लेंगे, बी ए पी वाला लेंगे। तो इस half of angle E A B की जगह, इस half of angle E A B की जगह हम क्या लिख देंगे, जो हमें चाहिए एंगल बी ए पी लिख देंगे। ठीक, similarly half of angle R B A की जगह हम अंदर वाले एंगल को लेंगे, क्योंकि हमें अंग-, अंदर वाला एंगल ही चाहिए, है ना। तो पी बी ए लेंगे या ए बी पी भी आप लिख सकते हो। ठीक, यहाँ एंगल ए बी पी लिख दिया मैंने, इज इक्वल टू, ये तो कैंसिल हो गया, ये 90 डिग्री मिल गया, है ना। देखो इन दोनों का सम हमें मिल चुका है 90 डिग्री। इसे इक्वेशन नंबर, ऊपर इक्वेशन दिया था क्या, नहीं, इसे इक्वेशन नंबर 1 दे देते हैं। इसका यूज करना है हमें एंगल सम प्रॉपर्टी वाले पार्ट में। अब एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देते हैं इन ट्राइंगल ए बी पी। ठीक, angle A B P plus angle P A B plus angle A P B is equal to क्या हो जाएगा, 180 डिग्री। देखो कैसे लिखा मैंने, एक बार ये एंगल लेना है ए, तो यहाँ पे हमने ए के लिए क्या लिखा है, पी ए बी लिखा है, पी ए बी ये वाला एंगल हो गया, देन ए बी पी ये वाला एंगल हो जाएगा, और लास्ट में जो पी एंगल लिखेंगे वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मैंने लिखा है, ए पी बी। आप बी पी ए बी लिखोगे तो भी सही है, है ना। तीनों एंगल को हमको एक बार लिखना है, और जिनको डिफिकल्टी होती है तो A plus B plus P भी लिख सकते हैं। Okay, is equal to 180 degree. तो यहाँ से हमने क्या लगाया, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाई। अब देखो इन दोनों की वैल्यू तो हमें ऑलरेडी मालूम है। बी ए पी कहाँ है, देखो बी ए पी ये है हमारा, बी ए पी बोलो चाहे पी ए बी बोलो, बोथ आर सेम थिंग है ना। एंगल ए हमारा यहाँ दिया हुआ है। फिर देखो एंगल बी कहाँ दिया हुआ है, ये देखो ए बी पी और यहाँ पे भी ए बी पी, दोनों हमें यहाँ पे है। तो इन दोनों का सम ऑलरेडी हमें मालूम है कितना है, 90 डिग्री। तो इनकी जगह क्या पुट कर देंगे, इनकी वैल्यू पुट कर देंगे 90 डिग्री जो दी हुई है। तो यहाँ पे हमारा इन दोनों की जगह हम पुट कर देंगे 90 plus angle A P B is equal to 180 degree, और सिंपली हम इसको ट्रांसपोज करेंगे तो angle A P B will be equal to 180 minus 90। तो पी एंगल की वैल्यू भी हमें क्या मिल जाएगी, A P B will be equal to 90 degree. तो इस तरह से हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ओके, कुछ इसी तरह का क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट वाला भी है। देखो क्या है नेक्स्ट वाला क्वेश्चन।
नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में हमें बोल रहा है if a transversal intersects two lines such that the bisectors of a pair of corresponding angles are parallel, then prove that the two lines are parallel. देखो क्वेश्चन में स्टेटमेंट यदि आपने समझ लिया ना तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी है। स्टेटमेंट में हमें दिया है if a transversal intersect two lines, यदि एक ट्रांसवर्सल है वो दो लाइंस को इंटरसेक्ट कर रही है। दो लाइन कौन सी है, एक पी क्यू और आर एस है। अब ये जो ट्रांसवर्सल है ये दोनों लाइन को इंटरसेक्ट कर रही है, हमें ये नहीं बोला है कि ये दोनों लाइन पैरेलल है। Two lines are intersected by this transversal, बस इतना दिया है। फिर क्या बोला है, such that the bisectors of a pair of corresponding angles are parallel. इस तरह से इंटरसेक्ट कर रही है, जो बाइसेक्टर है, किनके बाइसेक्टर, करस्पॉन्डिंग Angles के, करस्पॉन्डिंग Angles के बाइसेक्टर को यहाँ पे क्या बोला गया है, पैरेलल बोला गया है। करस्पॉन्डिंग एंगल कौन कौन से है, ये बी एंगल और ये सी एंगल, ये दोनों करस्पॉन्डिंग Angles हुए। इनके जो बाइसेक्टर है कौन कौन सा हुआ, बीई और सी एफ, ये दोनों, इन दोनों Angles के बाइसेक्टर है, गिवन में दिया हुआ है। और ये जो दो, दोनों बाइसेक्टर ना, ये दोनों पैरेलल है, मतलब BE is parallel to C F, ठीक। तो ये चीजें जितनी भी गिवन है ये फटाफट लिख लेते हैं। गिवन में हमें दिया हुआ है, एक तो दिया है कि BE and CF are the bisector, bisectors of angle ABQ and angle BCS respectively, ठीक। और दूसरी चीज हमें क्या गिवन में दी हुई है, ये जो दो बाइसेक्टर्स हैं ये दोनों पैरेलल हैं। देखो बाइसेक्टर्स आर पैरेलल है ना, तो ये बीई जो है पैरेलल है सी एफ के। ये दो चीजें हमें गिवन में दी हुई हैं। अब टू प्रूफ लिख लेते हैं। टू प्रूफ में हमें क्या प्रूफ करना है, देखो टू प्रूफ में हमें प्रूफ करना है, then prove that the two lines are parallel. हमें प्रूफ करना है कि ये जो लाइन पी क्यू है ये पैरेलल है आर एस से। तो यहाँ पे हम P Q is parallel to R S हमको प्रूफ करना है। जब भी हमें प्रूफ दैट वाला क्वेश्चन रहता है बच्चों तो हमें इसी तरह से लिखना पड़ता है, पहले गिवन फिर to proof and then proof लिखते हैं। तो यहाँ पे हम प्रूफ स्टार्ट करते हैं। देखो क्या है, बहुत इजी प्रूफ है। यहाँ हमें बीई पैरेलल सी एफ दिया है, तो जब ये दोनों बीई और सी एफ पैरेलल है तो इट मीन्स व्हाट, ये जो ऊपर वाला एंगल, ये वाला जो एंगल है, let's take a dark colour, ये जो एंगल है ऊपर वाला, ये एंगल और ये एंगल, ये दोनों देखो करस्पॉन्डिंग Angles है। तो यदि ये एक्स हुआ तो ये भी क्या हो जाएगा, एक्स होगा, दोनों इक्वल हैं। ध्यान से देखो, ये दो ट्रांसवर्सल गए हैं, और हाँ, ये दोनों ट्रांसवर्सल तो हमको प्रूफ करना है। ये एक बी ई ट्रांसवर्सल गया है, ये बी और यहाँ पे ई है, ठीक, और ये एक सी एफ गया है, सी और यहाँ पे एफ है, ठीक, और ये यहाँ से लाइन सेगमेंट जा रही है जो ट्रांसवर्सल वाली है। अब देखो ये दोनों यदि पैरेलल है तो ऊपर के दोनों एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे, करस्पॉन्डिंग Angles, है ना। तो इट मीन्स ये एंगल यदि एक्स है तो ये भी एक्स हो जाएगा। अब ये दोनों एंगल यदि इक्वल है तो इन दोनों के एंगल के डबल भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, राइट। तो वही हमें करना है और दोनों का डबल आपको क्या मिल जाएगा, ये एंगल पूरा बी मिल जाएगा और ये एंगल पूरा सी मिल जाएगा, but they are corresponding angles and if corresponding angles are equal then lines are parallel. Simple, easy, है ना। तो इसी तरह से इस क्वेश्चन को करना है हमें। चलो कैसे लिखना है देखते हैं फटाफट से। हमें क्या लिखना है, since BE is parallel to CF, therefore angle AB, ये ए है हमारा और ये लास्ट वाला हम दे देते हैं नाम डी। तो देखो ए बी ई इस वाले एंगल का नाम हो जाएगा A B E is equal to angle B C F, angle B C F. X लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो तो मुझे समझाना था इसलिए मैंने एक्स लिखा था। ये दोनों इक्वल है, वाई इक्वल, क्योंकि दे आर करस्पॉन्डिंग Angles. हमें गिवन में दिया हुआ है कि ये दोनों लाइन पैरेलल है तो हम करस्पॉन्डिंग Angles इक्वल ले लेते हैं, है ना, करस्पॉन्डिंग Angles, करस्पॉन्डिंग Angles, ठीक। अब इसका डबल कर देते हैं तो therefore twice of angle A B E is equal to twice of angle B C F. Obvious है कि ये दोनों एंगल हमारे इक्वल है तो इस एंगल का डबल ये पूरा डार्क कलर ले लो। देखो ये दोनों Angles, ये वाला एंगल इसके इक्वल है तो इट मीन्स इसको डबल करेंगे तो ये हमें पूरा ये वाला एंगल मिल जाएगा, राइट। तो twice of angle A B E हो जाएगा हमारा ए बी क्यू। यहाँ हम सिंपली क्या लिख सकते हैं, A B Q, angle A B Q लिख दिया is equal to B C F. Similarly angle B C F को डबल करेंगे तो बी सी एस, क्योंकि ये दोनों एंगल इक्वल है ना, तो बी सी एस मिल जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे एंगल बी सी एस लिख देंगे। और रीजन हमको लिखना जरूरी है बच्चों, क्योंकि दोनों बाइसेक्टर दिए हुए हैं ना, वही हमें लिख लेंगे B E and C F are the bisectors, are the bisectors. ठीक, इस तरह से हमें, हमें रीजन लिखना जरूरी है। तो बस दोनों एंगल इक्वल है, हम सिंपली क्या लिखेंगे, but they are, they are corresponding angles and they are equal, therefore corresponding angle equal है, है ना, तो क्या हो जाएगी, लाइंस पैरेलल हो जाएगी। Therefore, uh, PQ is parallel to RS। तो वाइस वर्सा चलता है बच्चों, यदि करस्पॉन्डिंग Angles इक्वल होते हैं तो लाइंस पैरेलल हो जाती है, और उसका उल्टा तो हम यूज करते ही हैं, पैरेलल लाइंस है तो करस्पॉन्डिंग Angles इक्वल। ठीक, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 7 को हमको करना था और इसी के साथ हमारा ये सेशन यही एंड होता है बच्चों। आई होप सारे के सारे क्वेश्चंस आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगे होंगे, और अब यदि ये सारे क्वेश्चंस आपको बन रहे हैं it means lines and angles का कॉन्सेप्ट आपका बहुत मजबूत हो गया है। जो भी क्वेश्चन आएँगे you will be able to do it in your examination. तो all the best for your examination. चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नया चैप्टर करेंगे। Till then take care, bye bye.